Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह और शांति मिले। Bible में नीति वचन 25 अध्याय के 25 वचन में लिखा है, जैसा थके मांदे के प्राणों के लिए ठंडा पानी होता है, वैसे ही दूर देश से आई हुई खुशखबरी भी होती है। हम हर जगह Paani hee paani देखते हैं। पृथ्वी का सत्तर प्रतिशत से ज्यादा हिस्सा पूरा पानी है। अगर एक मील की आप जमीन ले ले, भूमि ले ले, एक मील बाय एक मील, एक स्क्वायर माइल, तो गर्मियों में उसके ऊपर आपको मालूम है कितना पानी होता है? उसके ऊपर पचास हजार टन पानी होता है। हमारे खानों में पानी होता है। जो हम सब्जियां और फल खाते हैं उसके अंदर पानी होता है। कुछ फलों में करीब 95 परसेंट, पचानवे प्रतिशत पानी होता है। हम खाना बनाने के लिए पानी का इस्तेमाल करते हैं। मनुष्य के शरीर में भी सत्तर प्रतिशत पानी है। जो फैक्ट्रियां और इंडस्ट्री होते हैं इसमें पानी बहुत उपयोग होता है। आपको ताजुब होगा कि एक लीटर पेट्रोल बनाने के लिए दस लीटर पानी का इस्तेमाल उस फैक्ट्री में होता है। आधा किलो रादर 450 ग्राम कागज बनाने के लिए करीब बहत्तर लीटर पानी का उपयोग होता है। वैसे ही आधा किलो ऊन बनाने के लिए करीब 200 लीटर पानी का उपयोग होता है। और स्टील, अच्छी क्वालिटी का स्टील बनाने के लिए एक हजार किलो का, एक टन का स्टील बनाने के लिए करीब डेढ़ लाख लीटर का पानी इस्तेमाल होता है। और जो देश में ज्यादा फैक्ट्री और इंडस्ट्री लगी हुई होती है, हाईली इंडस्ट्रियलाइज्ड देश होते हैं, उसमें पानी की और ही और मांग होती है। अमेरिका में भी पानी सप्लाई करने का एक बहुत बड़ा व्यापार है। आइसलैंड जैसे देश में बहुतायत से पीने का पानी उपलब्ध है।
और वो पानी जो प्राकृतिक प्राकृतिक रीति से मिलता है, वो इतना शुद्ध और साफ है और बैक्टीरिया रहित है कि उसको सीधा पी सकते हैं। उसमें कोई भी प्योरिफिकेशन, क्लोरीन वगैरह डालने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। और गर्म सोते के भी पानी होते हैं, है ना, माफ करना, गर्म पानी के भी सोते होते हैं। और वो गर्म पानी जो प्राकृतिक सोतों का होता है, गर्म सोतों का होता है, वो डायरेक्ट घरों में सप्लाई किया जाता है। और लोग उस पानी को अपने खाने बनाने के लिए डायरेक्ट गर्म पानी यूज करते हैं। और वो पानी इतनी अच्छी क्वालिटी का होता है कि पाइप के जो लोहा या जो इस्तेमाल किया गया हो धातु, वो खराब भी नहीं होता है, है ना। तो हम देखते हैं अगर ऐसा पानी हमें भारत देश में मिल जाए तो कितनी अद्भुत बात होती। तो हम देखते हैं कि हर जगह पानी का बहुत इस्तेमाल है और बिना पानी हम सरवाइव नहीं कर सकते, है ना। देखिए कि एक बच्चा पानी के बिना सरवाइव नहीं कर सकता, एक राष्ट्र, पूरा देश पानी के बिना सरवाइव नहीं कर सकता। जो व्यक्ति अगर किसी रेगिस्तान में गुम जाता है, रास्ता खो जाता है, उस यात्री को सबसे पहली चीज क्या चाहिए होती है? उसको पानी चाहिए होता है। एक आदमी जो बीमार होता है, उसको बुखार होता है, है ना, और अपने पलंग पे इधर से उधर करवटे ले रहा है, वो क्या माँगता है? वो पानी माँगता है, है ना। जब एक सैनिक युद्ध में घायल हो जाता है, उसका बुरा हाल हो जाता है, तो सबसे पहले वो पानी माँगता है, है ना। और जैसे पानी हमारे शरीर के लिए और शारीरिक बातों और संसारिक बातों के लिए आवश्यक है, वैसे हमारी आत्मा के लिए जीवन का पानी या जीवन का जल आवश्यक है। हमारा शरीर पानी का प्यासा है, वैसे हमारी आत्मा जीवन के जल की प्यासी है। Bible में आखिर में जब Bible खत्म होती है तो एक न्योता सबको दिया जाता है, किसी विशेष वर्ग, धर्म, जाति के लिए नहीं, सबको। लिखा है जो कोई चाहे वो इस जीवन के जल को आकर सेत मेत ले। Whosoever will, let him take the water of life freely. बिना दाम के, बिना पैसे के ये जीवन का जल मुफ्त में परमेश्वर देता है। हम बहुत मेहनत करके मृत्यु कमाते हैं। आपको मालूम है, पाप की मजदूरी मृत्यु है, पाप करने की मजदूरी मृत्यु है। परंतु परमेश्वर का वरदान Prabhu Yishu मसीह में अनंत जीवन है। वो अनंत जीवन, वो जीवन का जल है जो परमेश्वर मुफ्त में वरदान के रूप में देता है। जब Prabhu Yishu मसीह इस जगत में आया तो उसने इस जीवन की जल की बात की और लोगों को समझ नहीं आई, उन्होंने कभी सुना ही नहीं था। Prabhu Yishu ने कहा, जो जल मैं दूँगा अगर तुम उसको पियोगे तो अनंत काल तक प्यासे ना होंगे। वो जीवन का जल है। मनुष्य तीस दिन तक भूखा रह सकता है, उसके बाद वो मर जाता है। यानी तीस दिन तक उसको खाना ना मिले तो आदमी मर जाता है, लेकिन सात दिन तक उसको पानी ना मिले तो वो प्यास में मर जाता है, है ना? Prabhu Yishu मसीह इस जगत में आया ये जीवन का जल मनुष्य को देने के लिए, क्योंकि अगर मनुष्य इस जीवन के जल के बिना मर जाता है तो भयानक दंड और नरक की आग में चला जाता है। क्योंकि जीवन का जल एक व्यक्ति को तब मिलता है जब उसके जीवन का पाप दूर होता है, है ना? अगर आपके जीवन में पाप ना होता तो आप जीवन के जल को पा चुके होते, लेकिन इसलिए जीवन का जल नहीं मिला है क्योंकि मनुष्य के जीवन में पाप है और Prabhu Yishu उस पाप को हटाने के लिए आया और जीवन का जल देने के लिए आया। क्या आपके अंदर आत्मिक प्यास है? क्या आपके अंदर इच्छा होती है कि आपका जीवन पवित्र हो, आप अंदर से पवित्र हो? क्या आप एक अच्छे व्यक्ति बन जाए? क्या आप ऐसे बुरे विचार ना करें, ऐसे बुरे शब्द, गंदी गालियाँ ना दें, ऐसा बुरा व्यवहार ना करें, मारपीट ना करें, ईर्ष्या ना करें? क्या आपको इच्छा होती है? यानी आपकी आत्मा उस जीवन के जल के लिए तरस रही है, तभी आपको ये इच्छा होती है। क्या आपने कभी सोचा कि आप परमेश्वर को जाने? क्या वो तीन मुख्य सवाल आपके मन में आते हैं? मैं कहाँ से आया हूँ, मैं यहाँ, यहाँ क्या कर रहा हूँ और मैं कहाँ जाऊँगा? मैं कहाँ से आया हूँ, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ और मैं यहाँ से कहाँ जाऊँगा?
अगर ऐसे सवाल आपके मन में आते हैं, यानी आपकी आत्मा उस जीवन के जल के लिए प्यासी है। और Prabhu Yishu कहता है, जो कोई चाहे, जो प्यासा हो, मेरे पास आए और उस जीवन के जल को पिए। है ना? Prabhu Yishu आपकी आत्मा को तृप्त कर सकता है, लेकिन उससे पहले पाप दूर होना है। पाप दूर पश्चाताप से और विश्वास से ही हो सकता है। पश्चाताप आपको करना है और Prabhu Yishu के नाम पर और उसके बलिदान पर विश्वास करना है। बस इतना ही करना है। और प्रभु आपके हृदय में वो जीवन का जल प्रदान करेगा, उंडेल देगा और एक जीवन का सोता आपके जीवन में फूट निकलेगा, है ना? जब पाप हट जाता है तो खुशी और आनंद आ जाता है, भरपूरी का जीवन आ जाता है। जो रोकने वाली चीज थी वो हट जाती है और परमेश्वर की आशीष आपके जीवन में आती है। परमेश्वर के पुत्र ने क्रूस पर वो महान दुख सहा, भयानक पीड़ा सही, वेदना सही, हमारी सजा को और श्राप को अपने शरीर पर उठा लिया, जगत के दंड को अपने ऊपर उठा लिया, ताकि जब मैं और आप उस पर विश्वास करते हैं तो परमेश्वर हमें उसी क्षण क्षमा कर देता है और Prabhu Yishu का लहू हमें सब पापों से शुद्ध करता है, है ना? तो इसलिए मैं दोबारा वो वचन आपके सामने बोलूंगा कि जो कोई चाहे, बिना किसी पक्षपात के, बिना किसी भेदभाव के, जो कोई चाहे वो Prabhu Yishu के पास आकर वो जीवन का जल सेत मेत में पाए। परमेश्वर आपको आशीष दे।